Hello everyone, welcome to our YouTube channel. इस वीडियो में हम जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन करेंगे। ये पार्ट थर्ड है। अगर आपने इससे पहले के पार्ट नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हो। ये वीडियो सभी एग्ज़ाम के लिए यूज़फुल है। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ फाइल चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप जाके डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन सी आवधिक हवाएँ भारत में गर्मी के मानसून का कारण बनती है? तो इसका आंसर रहेगा C, south west. Second question है, भारत का स्थायी अनुसंधान स्टेशन दक्षिण गंगोत्री कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर रहेगा डी, अंटार अंटार्कटिका। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व में सबसे व्यस्त महासागर मार्ग है? तो इसका आंसर रहेगा सी, उत्तर अटलांटिक महासागर। फोर्थ क्वेश्चन है, डिफेंस सर्विसेज स्टाफ कॉलेज कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर रहेगा वेलिंगटन, और ये भारत के सबसे पुराने मिलिट्री इंस्टीट्यूट में से एक है। ठीक है। पांचवा क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखने के लिए जिम्मेदार संयुक्त राष्ट्र संगठन की स्थापना 24 अक्टूबर को किस वर्ष में की गई थी? तो इसका आंसर रहेगा डी, 1942। छठा क्वेश्चन है, फ्रीडम एट मिडनाइट पुस्तक किसने लिखी है? तो इसका आंसर रहेगा डी, लैरी कॉलिंस और डोमिनिक लेपियरे। सातवां क्वेश्चन है, वह व्यक्ति जिसे प्राचीन भारत का सबसे बड़ा कानूनदाता माना जाता है? तो इसका आंसर रहेगा सी, मनु। आठवां क्वेश्चन है, अशोक की अमर प्रसिद्धि काफ़ी हद तक टिकी हुई है। मतलब क्या है कि अशोक भारत में और कई देशों में इतना फेमस है, तो उसके पीछे क्या कारण है? तो इसका आंसर रहेगा ए, बौद्ध धर्म और उसके प्रचार के लिए उनका रूपांतरण। ठीक है, अशोक ने अपने जीवन काल के अंतिम वर्ष बौद्ध धर्म अपना लिया था। ठीक है, और जितने भी उसके जीवन के बचे हुए साल थे उन्होंने वे सभी समय बौद्ध धर्म के प्रचार में लगाया। ठीक है ना, जिसके कारण हमें हम आज भी अशोक को जानते हैं। नौवां क्वेश्चन है, गांधी जी ने दांडी मार्च क्यों शुरू किया? ठीक है, गांधी जी ने दांडी मार्च जो शुरू किया था वो 12 मार्च 1930 को शुरू किया था, और यह शुरू किया गया था नमक नमक कानून को तोड़ने के लिए। तो ऑप्शन बी जो है वो हमारा सही आंसर है। दसवां क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता का पहला युद्ध 10 मई अठारह सौ सत्तावन को कहाँ से शुरू हुआ था? तो इसका आंसर रहेगा ए, मेरठ से। ग्यारहवां क्वेश्चन है, सूर्य अरुणाचल प्रदेश में गुजरात के द्वारका की अपेक्षा दो घंटे पहले उगता है, ऐसा इसलिए है क्योंकि पूर्व है। अब दिए गए ऑप्शन में कौन सा आंसर है? ऑप्शन सी हमारा सही है। द्वारका की तुलना में पूर्व लगभग 30 डिग्री दिशांतर पर स्थित है और पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। देखिए मैं समझाता हूँ, जब कोई चीज़ सर्कल में घूमती है तो वो 360 डिग्री का एंगल कवर करती है, ठीक है ना। और एक घंटे में 15 डिग्री कवर होता है। ये 15 डिग्री कितने घंटे में कवर होता है? एक में। तो 360 के बटे में 15 करोगे तो आपके पास आएगा 24। तो 24 का मतलब 24 घंटे। तो एक दिन में कितने घंटे होते हैं? 24। तो मतलब क्या है, जब 15 डिग्री, 15 डिग्री कवर होता है तो एक घंटा होता है, 360 डिग्री कवर होगा 24 घंटे। और उसने पूछा है कि दो घंटे पहले उगता है, तो मतलब क्यों? क्योंकि जो अरुणाचल है और गुजरात है, ये अरुणाचल है और ये गुजरात है, इनके बीच का जो ये सेंटर पे एंगल, ये मैं दोबारा बना देता हूँ, गुजरात और अरुणाचल जो है वो सेंटर पे 30 डिग्री का एंगल बनाते हैं, ठीक है ना। अगर मैं अर्थ का सेंटर की बात करूँ, ठीक है। तो लिखा हुआ है द्वारका की तुलना में पूर्व लगभग 30 डिग्री दिशांतर पर स्थित है और पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। तो हमारा जो सी ऑप्शन है वो सही आंसर है। बारहवां क्वेश्चन है, श्रीनगर किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका आंसर रहेगा सी, झेलम। तेरहवां क्वेश्चन है, भारत में जो क्षेत्र लगभग 200 सेंटीमीटर से अधिक औसत वर्षा प्राप्त करते हैं वे हैं, तो इसका आंसर रहेगा ए, मेघालय, असम, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश। चौदहवां क्वेश्चन है, आइसोथर्म एक नक्शे पे खींची गई काल्पनिक रेखाएँ हैं जो समान स्थानों को जोड़ती है। देखिए आइसोथर्म, आइसो का मतलब होता है एक जैसी, एक समान, और थर्म का मतलब होता है टेम्परेचर, ठीक है। तो यानी वो बात कर रहा है टेम्परेचर की, तापमान की। तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही आंसर है। पंद्रहवां क्वेश्चन है, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? देखिए जिम कॉर्बेट जो पार्क है वो 1936 में जो बंगाल टाइगर है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया गया था और ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है, ठीक है। और ये कहाँ पे स्थित है? नैनीताल डिस्ट्रिक्ट है, नैनीताल डिस्ट्रिक्ट है उत्तराखंड में, वहाँ पे ये बनाया गया है। उत्तराखंड को पहले उत्तरा उत्तरांचल बोला जाता था, तो ऑप्शन में डी जो ऑप्शन है उत्तरांचल, वो हमारा सही आंसर है। सोलहवां क्वेश्चन है, सूर्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो मैं ऑप्शन पढ़ता हूँ। सूर्य मुख्य रूप से हाइड्रोजन से बना है, ये बात बिल्कुल सही है। दूसरा, इसकी ऊर्जा इसके आंतरिक भाग में परमाणु टकराव से उत्पन्न होती है, ये भी बात सही है। तीसरा, यह गणना की जाती है कि सूर्य प्रति सेकंड एक ट्रिलियन पाउंड हाइड्रोजन का उपभोग करता है, ये भी बात सही है। तो ऑप्शन जो डी है उपरोक्त सभी, वो हमारा सही आंसर है। सत्रहवां क्वेश्चन है, सुपरसोनिक गति ध्वनि की गति से अधिक है जिसे लगभग डैश मील प्रति घंटा कहा जाता है। तो वो इसका आंसर रहेगा 760। तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा सही आंसर है। योग सूत्र किसके द्वारा लिखा गया था? योग सूत्र लिखा गया था पतंजलि के द्वारा, ठीक है, ऋषि पतंजलि के द्वारा। उन्नीसवां क्वेश्चन है, राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर रहेगा पणजी। पणजी क्या है? गोवा की राजधानी का नाम है, ठीक है। बीसवां क्वेश्चन है, एक हवाई जहाज उड़ता है क्योंकि, देखिए मान लीजिए ये हवाई जहाज है, ठीक है, और ये क्यों उड़ेगा? क्योंकि इसके जो नीचे है, ये नीचे का जो प्रेशर है वो ज़्यादा है और ऊपर जो है कम प्रेशर है, ठीक है ना। और चूंकि ये कम है, रुक जा मैं ड्राइंग बनाता हूँ दोबारा से, ये जहाज़ था, ठीक है ना, तो मैंने क्या कहा, ऊपर प्रेशर कम है और नीचे क्या है ज़्यादा, ठीक है। तो होता क्या है, प्रेशर हमेशा ज़्यादा से कम की तरफ फ्लो करता है ऐसे, ठीक है। तो रिजल्ट क्या होगा, ज़्यादा प्रेशर जब कम की तरफ जाएगा तो जहाज़ ऊपर की ओर उड़ेगा। तो हमारा जो सी ऑप्शन है वो सही आंसर है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, पिघले हुए पदार्थ के जमने पर बनने वाली चट्टान को कहा जाता है। तो इसका आंसर रहेगा डी, आग्नेय चट्टान।
बाईसवां क्वेश्चन है, भारत में परमाणु ऊर्जा का अग्रणी है, तो इसका आंसर रहेगा ए होमी जे भाभा। होमी जे भाभा को न्यूक्लियर एनर्जी का फादर भी कहा जाता है इंडिया में, ठीक है। तेईसवां क्वेश्चन है, विश्व एमेच्योर स्नूकर चैंपियनशिप जीतने वाला पहला भारतीय है, तो इसका आंसर रहेगा विल्सन जोन्स। चौबीसवां क्वेश्चन है, बैडमिंटन के लिए अर्जुन पुरस्कार जीतने वाले पहले व्यक्ति हैं, तो इसका नाम रहेगा नंदू नाटेकर। ऑप्शन सी जो है वो हमारा सही आंसर है। पच्चीसवां क्वेश्चन है, किस खेल के लिए सबसे बड़े क्षेत्र की अवस्था होती है, तो इसका आंसर रहेगा पोलो। ऑप्शन डी जो है वो हमारा सही आंसर है। धन्यवाद।